हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पाकिस्तानी स्लीव design cutting के बारे में। तो मैंने एक वीडियो डाली थी अपने चैनल पे थोड़े दिन पहले, तो उसमें हमें कमेंट आ रहे थे कि मैम इस स्लीव की लंबाई कितनी रखनी है। तो आज मैं आपको सारे डाउट क्लियर कर देने वाली हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो देखिए, मैंने अपनी स्लीव को सबसे पहले अपने कपड़े को फोर फोल्ड में फोल्ड कर लिया है। जो इस कपड़े की सीधी साइड है वो अंदर वाली साइड है और चौड़ाई में मैंने इसको दस इंच फोल्ड किया हुआ है, यानी कि दस इंच हमारा चार बार है। तो अब यहाँ पे आती है लंबाई की बात। तो लंबाई आप जितनी रखना चाहते हो उतनी रख सकते हो अपनी स्लीव की। फुल स्लीव पहनना पसंद करते हो तो फुल ही रख सकते हो लेंथ, यानी कि इक्कीस से बाईस इंच रख सकते हो। अगर आप क्वार्टर हाफ स्लीव पहनना पसंद करते हो, यानी कि जो हमारी एल्बो से कोहनी से नीचे होती है, तो वो आप सोलह इंच भी रख सकते हो, वो आपकी मर्ज़ी है। तो हमने क्या करना है, सोलह इंच अगर आप रेडी करते हो तो दो इंच एक्स्ट्रा करना है अपनी स्लीव को, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि सोलह इंच रेडी रखनी है तो अठारह इंच आपको लंबाई लेनी होगी। तो इसकी जो चौड़ाई देखिए, विड्थ मैंने रखी है वो दस इंच रखी है, तो दो इंच एक्स्ट्रा रखनी है आपने, यानी कि जितना आपका आर्म होल है, मेरा जो आर्म होल है यहाँ पे वो आठ इंच है, तो दो इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है। देखिए दो इंच मैंने उधर निशान लगाया है इसीलिए, ताकि वो एक्स्ट्रा था। तो यहाँ पे हम साढ़े तीन इंच पे एक निशान लगाएंगे, साढ़े तीन इंच पे भी लगा सकते हो, सवा तीन इंच पे भी लगा सकते हो। तो यहाँ पे दो इंच का निशान, ठीक है। तो इस निशान को हम देखिए इस तरह से ऐसे इस तरह से मिला देंगे। ये दो इंच तक हमने मिलाना है इसको, और इसकी शेप हमने कुछ इस तरह से रखनी है। ये हमारी पाकिस्तानी स्लीव कट हो रही है फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो अभी हमने क्या करना है, नीचे से लेकर ऊपर तक दस इंच पे निशान लगाना है। यहाँ पे ये हमारी एल्बो तक का निशान होता है, एल्बो से थोड़ा सा ये ऊपर ही होता है। तो यहाँ पे हमने अपना जितना भी आप खुला रखना पसंद करते हो, खुला आप आठ इंच भी रख सकते हो इस स्लीव को, यहाँ से सात इंच भी रख सकते हो, वो आपकी मर्ज़ी है। आपने इसको पूरी पाकिस्तानी स्टाइल में कट करना है तो आठ इंच रखिएगा, लेकिन ये थोड़ा सा टाइट पहनना पसंद करते हैं, यहाँ से इनको ज़्यादा लूज़ नहीं चाहिए, तो सात इंच पे मैं इसका निशान लगा रही हूँ। तो डेढ़ से दो इंच आप यहाँ पे एक्स्ट्रा मार्जिन लेके चल सकते हो, वैसे तो डेढ़ इंच बहुत रहता है। तो अब आगे की बात आती है, आगे से आप स्लीव को इसको नाइन इंच खुला रख सकते हो, आठ इंच खुला रख सकते हो, वो भी आपकी मर्ज़ी है, जैसे आपको पसंद है वैसे आप इसको डिज़ाइन कर सकते हो स्लीव को। बट मैंने यहाँ पे इसको आठ इंच मोहरी इसकी आगे की रेडी रखी है, वो आप नौ इंच भी रख सकते हो, वो आपकी मर्ज़ी है। तो एक्स्ट्रा मार्जिन हमेशा लेके चलना होता है हमें। तो यहाँ से हम आगे से कट करेंगे और देखिए इस तरह से सारी मार्किंग होगी। ये हमारी ये पाकिस्तानी स्लीव है फ्रेंड्स, इसको हम Bell bottom तब बोलते हैं जब ये हमारी कोहनी पे से ज़्यादा टाइट होती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हम इसको कट कर देंगे। और मैं इस स्लीव को आपको रेडी करके नहीं दिखाऊंगी फ्रेंड्स, क्योंकि ये सेम उसी तरह से तैयार होगी जैसे मैंने आपको एक पहली वीडियो डाली है। तो अब आगे का हम जो आर्म होल का जो फ्रंट काट हम डालते हैं बाजू की, वो दो पल्ले आपने उठाने हैं, इस तरह से खोल लेना है स्लीव को यानी कि, और यहाँ पे इस तरह से फ्रंट काट डाल लेनी है। दो बाजुएं में ये हमारी दो साइड, आगे वाली साइड ही काट डल जाएगी दोनों साइड, ठीक है। इस तरह से ध्यान से आपने रखना है और यहाँ पे इसको कट कर देना है। ये देखिए ये हमारे आगे की काट आएगी बाजू की स्लीव की इस तरह से। तो ये हमारी फुल वीडियो है, फुल cutting है ये हमारी। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और समझ में भी आई होगी। अगर कुछ भी समझ में ना आए तो फ्रेंड्स हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो।
तो अभी जैसे जैसे हमने मार्किंग की है यहाँ पे स्लीव की, वहाँ वहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। आगे से भी इसको फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे, यहाँ पे गुलाई की सिलाई भी लगा लेंगे।
तो अगर फ्रेंड्स अभी भी आपको कोई डाउट है तो वो भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं आपके हर सवाल का जवाब दूंगी। तो ये हमारी baju ki cutting है। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। बेल आइकन के बटन पर ज़रूर प्रेस कर लें। Bye bye friends, thanks for watching.